Life खराब कर देने वाली तीन आदतें। नंबर वन, घंटों स्मार्टफोन से चिपके रहना। पिछले कुछ सालों में जिस घटिया आदत ने लोगों की ज़िंदगी को सबसे ज़्यादा प्रभावित और ख़राब किया है, वो है स्मार्टफोन से चिपके रहने की आदत। स्मार्टफोन हमारी लाइफ में क्या आया, हम बस खुद में ही सिमट कर रह गए हैं। क्या बच्चे, क्या जवान और क्या बड़ी उम्र वाले लोग, सब इस बुरी आदत की चपेट में हैं। स्मार्टफोन का ज़्यादा इस्तेमाल ना सिर्फ स्वास्थ्य की दृष्टि से ख़राब है, बल्कि ये युवाओं को अपनी मंजिल से भटका रहा है। आजकल आप देखते होंगे कि हर घर में छोटे-छोटे बच्चे भी स्मार्टफोन से चिपके रहते हैं। ये ना सिर्फ हमें शारीरिक रूप से बीमार बना रहा है, बल्कि कई तरह के मानसिक रोगों के लिए भी जिम्मेदार है। यूँ समझ लीजिए कि ये जीवन में सफलता प्राप्त करने वाली सबसे बड़ी बुरी आदत है। अतः जितनी जल्दी हो सके इस आदत से छुटकारा पाइए और अपना जीवन बचाइए। नंबर टू, दूसरों से जलने की आदत। हर किसी में बुरी आदतें होती ही हैं, पर कुछ आदत वास्तव में बहुत ही ख़राब होती हैं, जैसे कि ईर्ष्या की भावना। दूसरों की सफलता को देखकर जलना ऐसी ही आदत है जो कि बहुत गलत है। कुछ लोगों से दूसरों की खुशी बर्दाश्त ही नहीं होती। वो लोग अपने दुख से इतने ज़्यादा दुखी नहीं होते जितना दूसरों का सुख देखकर दुखी हो जाते हैं। यकीन मानिए, अगर आप में भी ये आदत है तो ये आपकी लाइफ बर्बाद करने के लिए काफ़ी है, क्योंकि ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में कभी भी आगे नहीं बढ़ सकता। वो हमेशा बस दूसरों की टांग खींचने के चक्कर में ही लटका हुआ रह जाता है, जबकि होना ये चाहिए कि व्यक्ति दूसरों से प्रेरणा लेकर खुद भी अपनी लाइफ में आगे बढ़ने की कोशिश करे। दूसरों की बराबरी करनी है तो उनकी टांग खींचने में जितना समय लगा रहे हैं उतना अपना लक्ष्य प्राप्त करने में समय लगाएं। नंबर थ्री, नशा करना। आजकल का युवा नशे के चंगुल में फंसता ही चला जा रहा है। युवाओं को इस चीज़ का बिल्कुल भी ध्यान नहीं है कि नशे से उनके व्यक्तित्व और जीवन का सर्वनाश होता चला जा रहा है। छोटी-छोटी उम्र के बच्चे भी आजकल बीड़ी, सिगरेट और गुटखे का सेवन कर रहे हैं। यहाँ तक कि युवा शराब, गांजा और अफीम तक के सेवन से गुरेज नहीं कर रहे हैं। नशा उन्हें दिन ब दिन अंधकार की ओर धकेल रहा है। ऐसे में अच्छे करियर की तो छोड़िए, एक स्वस्थ जीवन जीना भी उनके लिए मुश्किल होता जा रहा है। नशा समय से पहले ही मस्तिष्क को बूढ़ा बना देता है।
आज की ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी तो इसे शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.